इस वीडियो में मैं आपको Canon PIXMA G310 All-in-One Wireless Ink Tank Color Printer के बार में बताने वाला हूँ ये होम और ओफिस यूज के लिए परफेक्ट है इसके खीमत है 13,000 रुपे के असपास अधिक जनकारी के लिए देखते रहिए नमज का दोस्तों मैं हूँ गोगी और ये है Canon PIXMA G310 All-in-One Wireless Ink Tank Color Printer का Box Packing Box के उपर ही आपको इस प्रोड़क के बार में काफी जानकारी मिल जाएगी और ये जो इंक बोटल है पर इंक बोटल कितना पेजिस प्रिंट कर सकता है वो भी Box के उपर मेंचन किया हुआ है इस Box को मैंने खोल दिया है अंदर आपको ये प्रिंटर मिलेगा डेटा केबल मिलेगा ये USB केबल है जिसका उप्योग करके आप प्रिंटर और कंप्रिंटर को कनेक कर सकते हैं आपको ये User Manual भी मिलेगा और ये है Power Code तो बस ये सारी चीज़े हैं जो आपको Box के अंदर मिलेगी तो ये है एक और Ink Tank Printer Canon PIXMA G3010 ये All-in-One Printer है आप Copy कर सकते हैं, Scan कर सकते हैं और Print कर सकते हैं आजकल Ink Tank Printers का जमाना है और काफी लोग Ink Tank Printers ही खरीतते हैं क्योंकि Long Run में जो Ink Tank Printers होते हैं ये काफी सस्ता बढ़ता है ये एक तरह से Compact Printer है, Home और Office Use के लिए Perfect है इस पर Top Paper Loading है और जो Print होके Paper बाहर निकलेगा वो यहाँ पर आप उसे Collect कर सकते हैं इस Printer की यूनिक चीज़ यह है कि इसमें चार Ink Tanks आते हैं और दूसरे Ink Tank Printer के मुकाबले अगर आप यहाँ पर देखें तो जो Black Ink Tank है वो Left Hand Side पर हैं ये देखिए Black Ink Tank और आगे से और Side से आप जो Ink है उसका Level चेक कर सकते हैं और Right Hand Side पर आपको Ink Tanks मिलेंगे Coloring Tanks और ये जो Ink है उसका Level कितना है वो आगे से आप चेक कर सकते हैं और एक Color का आप Right Hand Side से चेक कर सकते हैं तो ये देखिए इस प्रकार का Printer है जो Paper है उसे आप यहाँ पर लोड कर सकते हैं और अगर आपको document scan करना है या copy करना है तो इसका उप्योग कर सकते हैं और ये जो भाग है इसे उठाते ही यहाँ पर अगर कुछ कारणवर्स पेपर फच जाता है तो आप यहाँ से उसे न level है वो तुरंती पता चल जाएगा और यहाँ पर left hand side पर black ink tank है और यह जो black ink tank है यह तोड़ा सा बड़ा है आम तोर पे black ink का ज्यादा उप्योग होता है इसलिए यह जो black ink tank है इसे left hand side पर रखा हुआ है और इसका जो size है यह तोड़ा सा बड़ा भी है तो अगर आपको ink fill क करना है तो यह जो भाग है इसे आप इस प्रकार से उठा सकते हैं यह देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ cables है और tube भी है जिसके जरीए जो ink है वो पास होके print होता है जो controls है वो उपर की तरफ दिया हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं power on off का button है wireless के लिए तीन प्रकार का दिखता है यह है USB port computer को connect करने के लिए wire के जरीए और यह है power in port चलिए अब यह जो cardboard है इसके उपर यह जो image है यह देखिए यह वाला इसे मैं scan करता हूँ और print करता हूँ मतलब कि एक तरह से copy करता हूँ तो इसे मैंने scanner के area में दाल दिया है और इसे बन कर देता ह और दिख सकते हैं कि paper को भी मैंने यहाँ पर load कर दिया है A4 size का paper है और अब यह जो button है color वाला button इसे प्रेस करते ही यह automatically जो content है उसे scan करेगा और print करेगा एक तरह से इसे copy कहते हैं तो अगर आपके पास all-in-one printer है तो आप जब चाहे तब scanner print कर सकते हैं एक तरह से xerox machine की तर आप cable के जरीए मतलब कि USB cable जो मिला हुआ है box के अंदर उसका उप्योग करके computer के साथ में connect कर सकते हैं या फिर इसमें जो built-in Wi-Fi है Wi-Fi direct भी support करता है उसका भी उप्योग कर सकते हैं wirelessly आप यह जो printer है अन्य डिवाइस के साथ में connect कर सकते हैं और wirelessly दूसरे devices से आप इस printer पर print command दे सकते हैं तो यह लिजए content जो है अब print होके आ गया है यह देखिए काफी बढ़िया लग रहा है और यह जो paper का मैंने उप्योग किया गया है यह साधरन किसम का paper है A4 size का है यह लिजए मैं इसे उपर रख देता हूँ और जो original copy जो है उसे भी मैंने side में रख दिया है देख सकते हैं कि color reproduction एकदम perfect है लेकिन quality में आपको थोड़ा सा अंतर दिख जाएगा क्योंकि paper का quality है वो दोनों ही अलग-अलग है जैसा कि आप देख सकते है वाइफाई का setup करना बहुत ही असान है यह जो i का button है इसे आप press करेंगे तो कुछी देर के बाद आपको ऐसे दो बॉटल की कीमत है 470 रुपे और जो black color है उसकी कीमत भी 470 रुपे है cost पर pages की बात करें तो black and white print आपको तकरीबन 8 पैसे per page पढ़ जाएगा और जो color print है वो आपको तकरीबन 21 पैसे per page पढ़ जाएगा black and white print आपकर आप करते हैं तो एक bottle से आप तकरीबन 6000 पैसे per page प्रिंट कर सकते हैं और जो color bottles है तीन बाटल को मिला के आप तकरीबन 7000 पैसे per page को प्रिंट कर सकते हैं copy कर सकते हैं और अच्छी बात यह है कि आप wifi का उप्योग करके wirelessly print भी कर सकते हैं ink tank printer की एक और खासित यह है कि इसका जो ink है वो इतनी जल्दी सुकता नहीं है यह printer आप amazon से खरीद सकते हैं उसका link मैंने video description में दिया हुआ है कीमत है 13000 रुपे के आसपास तो यह printer आपको कैसा लगा इसके बारे में मुझे जरूर बताईए अगर आपको यह video पसंद आया तो इसे like कीजिए share कीजिए मेरे channel को subscribe कीजिए और जो bell icon है उसे भी enable कर दीजिए और देखते रहिए